दोस्तों, अगर आपके सैमसंग के फ़ोन में मोबाइल डाटा जो है वो नहीं चल रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे। ओके, सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप अपने में एक बार फ्लाइट मोड लगाएँगे। ओके, फ्लाइट मोड लगाने के बाद इसको हटा देंगे और अब देखेंगे मोबाइल डाटा चालू करके, आ, या चालू था तो चालू हो जाएगा कि आपके में चल रहा है कि नहीं। अगर नहीं चल रहा है तो आप करेंगे क्या, आप अपने में पावर बटन दबाएँगे एक बार और रीस्टार्ट पे क्लिक करके अपने फोन को करेंगे रीस्टार्ट। उसके बाद देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सही हो जानी चाहिए। अगर फिर भी ना हो तो आप करेंगे क्या, आप चले जाएँगे अपने सैमसंग के फोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस। यहाँ पे आप करेंगे नीचे की ओर स्क्रॉल और नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इस पे क्लिक करिए, डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करिए और अगर आपके में सिस्टम अपडेट आया हुआ है तो अपडेट कर लीजिए। उसके बाद देखिए अगर अभी भी प्रॉब्लम ना सही हो तो आप क्या करेंगे, आप यहीं सेटिंग्स में ही आ जाएँगे और नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक कर लेंगे। उस पे क्लिक करने के बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे और रीसेट पे क्लिक करेंगे। रीसेट पे क्लिक करने के बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग्स का, आप इस पे क्लिक करिए, रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करिए। यहाँ पे अपना स्क्रीन लॉक का जो भी पासवर्ड है वो डालिए, दोबारा से रीसेट पे क्लिक करिए, नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट दिखा देगा और अब आपके में जो है वो नेट चलने लगेगा मोबाइल डाटा से। ओके, आपका मोबाइल डाटा काम करने लगेगा। इन केस अभी भी काम ना करे तो आप ये देख लीजिए, जो भी सिम आप यूज कर रहे हैं उसमें आपने जो भी पैक करा रखा है, डेढ़ जीबी, दो जीबी या जितने जीबी का भी, वो जीबी खत्म तो नहीं हो गई। अगर खत्म हो जाएँगी तो नेट वैसे ही बहुत स्लो चलने लगेगा, तो हो सकता है आपको लग रहा है कि मोबाइल डाटा काम नहीं कर रहा है। अगर डाटा खत्म नहीं हुआ है तो, तो आप ये स्टेप्स फॉलो करेंगे, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। बट इन केस अगर डाटा खत्म हो गया तो आप वेट करिए, जब रिन्यू हो जाएगा तो आपके में चलने लगेगा, या फिर आप डाटा वाउचर्स वगैरह अगर कर लेंगे तो चलने लगेगा। ठीक है, वैसे आप चलाएँगे तो बहुत ही स्लो चलेगा। ठीक है, चलेगा बट बहुत ही स्लो चलेगा, तो हो सकता है आपको लगे कि काम नहीं कर रहा है। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।